है यह यह होगा वहीज वेल्किम कि यॉर्वन जा कि वीडियों में हम थेंट स्ट्रेट च्रोकश के साथ देखे थे इस वीडियों में हम ड़ी वांशनेंट कर्व के साथ देखेंगे तो चलि स्टाटज करते हैं डबल कॉंसोनेंट कर्व के साथ ठीक है तो हमने किसी भी स्ट्रेट कॉंसोनेंट के बाद एल कैसे लगाना है और किसी भी स्ट्रेट कॉंसोनेंट के साथ आर कैसे लगाना है वो सीख लिया है अब हम कर्व के साथ देखेंगे कि कर्व के साथ एल और आर कैसे लगाना है तो द जोड़ता है, जैसे कि आपको लिखना है FR, F एक कर्व कॉंसोनेंट है, तो स्टार्टिंग में उसके साथ एक छोटा हुग जोड़ दिया, इस टाइप से, तो ये पढ़ा जाएगा FR, ऐसे ही इसको डार कर दिया, तो VR, ये THR, और ये THR, ये थर और ये दर, अब इस एक्जा तो ऐसे आपका एवरी बन जाएगा, एक और एक्जाम्पल देखते हैं, आपको लिखना है, अदर, तो ये दर, और यहाँ पे वोवल, तो ये अ और दर बन जाएगा, ऐसे ही आपको लिखना है, श्रब, तो श्रब ऐसे बन जाएगा, स्टार्टिंग में एक स्मॉल हुग जोड़ना है, तो SH के साथ R, मतलब कर्व कॉंसोनेंट है, SH उसके साथ R जोड़ गया, SEV के साथ R जोड़ गया, TH के साथ R जोड़ गया, FR जैसे आपको लिखना है, FR में free, तो आप free ऐसे लिख सकते हो, तो ये FR के साथ, F के साथ R जोड़ गया, तो किसी भी कॉंसोनेंट के साथ R जोडने के लिए उसके स्टार्टिंग में एक छोटा सा हुक लगाना है एक अग्जांपल देखते हैं जैसे आपको लिखना है फेवरेबल तो आप फेवरेबल ऐसे लिखा जाएगा अब इसमें वर के साथ हमने R जोड़ा V के साथ कर कॉंसरेंट वाला R जोड़ा और स साथ L जोड़ा तो फेवरेबल ऐसे लिखा जाएगा अब देखते हैं L वाला तो ये तो था स्मॉल हुक किसी भी कर कॉंसरेंट के स्टार्टिंग में स्मॉल हुक कर देंगे तो उसको क्या पढ़ेंगे एक R अब लार्ज हुक देखते हैं किसी भी कर कॉंसरेंट के स्टार जैसे इसमें दोनों साइड हम hook तो नहीं लगा सकते हैं हुक एक साइड लगा सकते हैं अंदर की साइड बार की साइड लगाएंगे तो बड़ा आजीब लगेगा इसलिए हमने hook का size जो है वो छोटा और बड़ा कर दिया example देखते हैं इसमें जैसे कि आपको लिखना है final तो f और null ऐसे बन जाएगा यहां पर आई वाला वावन तो final यह nr लिखना होता तो nr के लिए छोटा hook होता starting में पर null के लिए nl के लिए बड़ा होक है एसी एक और example देखते हैं आपको लिखना है civil अब इसमें क्या होगा will आप कैसे लिखोगे वा में बड़ा होक ऐसे यह will हो जाएगा अब इसमें sir वाली sound जो s circle है तो उसके लिए आप starting में s circle और will civil तो civil ऐसे लिखा जाएगा एक और example देखते हैं जैसे कि आपको लिखना है personal तो personal ऐसे लिखा जाएगा पर अगर आपको लिखना है prisoner तो prisoner में यह जो हुक है वो छोटा हो जाएगा यह हुक देखिए छोटा है यह हुक बड़ा है तो starting में जब हुक बड़ा होगा तो उसको L पढ़ेंगे L वाला हुक और starting में जब हुक छोटा होगा तब उसको R वाला हुक अब यह तो हमारे normal होगे L और R वाला हुक curved consonant के साथ अब इसमें कुछ और rules भी हैं वो भी देखते हैं तो इसमें जो additional rules है curved consonants के लिए वो देखते हैं इसमें क्या है देखिए कि FR, VR, THR और THR एक THR थर के लिए और एक THR दर के लिए तो इन सब का हम reverse form भी बना सकते हैं reverse form से मतलब जैसे की FR हमारा ऐसा बनता है VR इसी को dark करके थर ऐसा बनता है और दर ऐसा बनता है दोनों में light dark का difference होता है बस तो इसकी reverse form भी बना सकते हैं जैसे की FR को हम ऐसे भी बना सकते हैं VR को भी हम ऐसे बना सकते हैं THR को हम ऐसे बना सकते हैं और दर को भी हम ऐसे बना सकते हैं तो इन सब की reverse form भी हम बना सकते हैं मतलब दोनों चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, original forms को भी और reverse forms को भी, पर कौन सी चीज़ कहां पर यूज़ करने हैं, वो कैसे बता चलेगा, तो चलिए देखते हैं, इसमें जो पहला rule है, वो है कि जब इन सब में से कोई अकीला consonant होगा, जैसे कि सिर्फ एक यही consonant है, FR है और इसमें कोई वोवल लगा हुआ है, या VR है और उसमें कोई वोवल लगा हुआ है, कोई और consonant इनके साथ जोइन नहीं हो रहा है, तब कैसे यूज़ होगा, तब इसमें जब starting वोवल से नहीं हो रही होगी, example देखते हैं, जैसे कि आपको लिखना है free, तो free में starting FR से हो रही है और end में वोवल है, पर starting में कोई वोवल नहीं है, FR से पहले कोई वोवल नहीं है, तब आप इसकी duplicate form use करोगे, मतलब reverse form use करोगे, तो free आप कैसे लिखोगे, free, ऐसे, ऐसे ही आपको लिखना है 3, तो 3 आप कैसे लिखोगे, 3, ऐसे, THR के लिए ये hook और reverse form THR की, ऐसे, लेकिन जब starting में वोवल आ जाएगा, तब आपको original form use करने है, जैसे कि आपको लिखना है offer, तो offer के लिए आप ऐसे use करोगे, original form, FR के original form कैसे है, ऐसे, FMR original में ऐसे बनता है, तो FR offer आपका ऐसे बनेगा original form में, एक बात आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप खाली F लिख रहे हो, तब आपको उनकी original form में लिखने है, तब आप उनको reverse नहीं कर सकते है, reverse आप एक ही case में कर सकते हो, कब जब F, V, TH के साथ R जुड़ा हो, तब आप reverse कर सकते हो, खाली F और V और TH को आप reverse नहीं कर सकते है, अच्छा तो offer आपको लिखना है, तो ऐसे लिखा जाएगा, ऐसे ही तब हम इनको कैसे कैसे use करेंगे, पर अगर कोई consonant join हो रखा होता है, अब example देखते हैं, जैसे कि हमको लिखना है gather, तो इसमें THR तो है, THR की sound है, पर उसके साथ G वाला consonant भी join हो रखा है, तब हम कौन सा वाला dar use करेंगे, ये वाला या ये वाला, तब हम वो वाला dar use करेंग ये वाली dar लिखते में, ज्यादा आसा हूरी है, तो ये वाला use करेंगे, अब gay और dar ऐसा करेंगे, तो हमें पड़ा नहीं जाएगा, ये problem हो जाएगी, तो ये गलत हो जाएगा, ये हमसे var बढ़ सकता हैं या far बढ़ सकता हैं, तो ये गलत हो जाएगा, तो gather में ये वाला use पर अब जैसे कि आपको लिखना है cover, तो cover में आप दोनों use कर सकते हो, cover में ये भी चलेगा और cover में ये भी चलेगा, दोनों ये आप से अच्छे से लिखे जा रहे हैं और दोनों ये पड़े जा रहे हैं, तो जब जो चीज़ आपको लिखने में ज्यादा सानी होगी, आप वाला form use करेंगे किसी दूसरे consonant के साथ, अब एक और example दिखते हैं, जैसे कि आपको लिखना है before, तो B और 4 आप ऐसे लिखोगे, फर ऐसे लिखोगे, अब L वाला case दिखते हैं, L वाला case क्या है इसमें, जभी भी K, G, N, और upward, straight stroke, जभी भी K, G, N, और upward straight stroke के बाद, F, L और V, L आएगा, तो उसकी reversed form use होगी, तो K, G, N, और upward straight stroke, upward straight stroke मतलब R, H, W, Y, तो इन में से कोई से भी, जभी भी इनके बाद F, L या V, L आएगा, तो उसकी reversed form use होगी, तो example देखते हैं इसमें भी, जैसे कि आपको लिखना है navel, तो नय और reversed form क्या होजएगी, वल, ऐसी, original form कैसी होती है, वल, ऐसी, तो reversed form ये, वल, ऐसी आपको लिखना है rival, तो राई और वल, ऐसी, ऐसी आपको लिखना है reflect, तो री, फल और आधा क, क को आधा कर दिया, तो उसके साथ क्या जुड़ गया, त, तो reflect, तो जबी भी भी N, K, G, और upward straight stroke, जैसे कि यहाँ पर R के साथ लगाए हमने, तो जबी भी भी इनके बाद, की FL और VL आएगा, तो आप उनकी reverse form यूज़ करेंगे, अब एक और rule देखिए इसमें, थर्ड रूल, SHL, SHL को हमेशा आप reverse form में यूज़ करोगे, ऐसा, SHL कैसा, bottom to top वाला SHL, जैसे कि आपको लिखना है, तो आप लिखोगे, SPAY और SHL, ऐसे ही आपको लिखना है, जैसे कि SHELF, तो आप लिखोगे, SHL और F, SHELF, ऐसे ही आपको लिखना है, PARTIAL, तो आप लिखोगे, PAR और SHL, ठीक है, तो जबी भी ऐसे चला आएगा, किसी भी वर्ड के साथ, तो उसके कौन से form यूज़ होगी, बॉटम तो टॉप वली, रिवर्स फॉर्म यूज़ होगी, लेकिन जब SHR आएगा, तब कौन से form यूज़ होगी, टॉप टू, बॉटम वाली, नॉर्मल ओरिजिनल फॉर्म, तब ये वाले SHR यूज़ करोगे, जिसे कि आपको लिखना है, प्रेशर, तो प्रेशर, आप इसमें एक थोड़ा सा different rule है, जिसमें कि NG जैसे हम लिखते हैं, उसकी voice चेंज हो जाएगी, वो क्या रोले हो देखिए, आपको लिखना है, इंकर और इंगर, अंकर और अंगर, तो उसके लिए आप ये यूज़ करोगे, जो अंग होता है, N को डार करके अंग लिखते हैं इसके आगे आप एक आरवला हुक जोड़ दोगे, तो इसको आप अंकर और अंगर बढ़ोगे, एक्जामपल दिखते हैं, जैसे आपको लिखना है थिंकर, तो आप थिंक की शॉट फोर्म ये है, और इसके साथ इंकर ये बन जाएगा, डार्क में, ऐसी आपको लिखना है बैंकर, तो बै और अंकर के लिए ये, अब यद रखे, ये डार्क है, इसको हम अंक पढ़ते हैं, फर इसमें आरवला हुक लगाने के बाद इसको हम अंकर भी पढ़ सकते हैं, और अंगर भी पढ़ सकते हैं, का और गर दोनों के सांड़ आइगी, तो ये हो गए हमारे अले चेक्टर से वो है यहां से start यह देगे 76 exercise तक हम complete कर चुके हैं double consonant curve यहां से start है तो यह सारे words करने है two two lines each इसके अदिए यह सारे words two two lines each short forms four four lines each exercise 77 exercise 78 exercise 79 फिर है additional forms यह सारे words two two lines each फिर exercise 80 exercise 81 और exercise 82 तो exercise 77 से आपका homework है exercise 82 तक ये सारी fix आपको Google Drive पर मिल जाएंगी जिसके link मैंने description में दे रखी है अब वहाँ से जाके इनको download कर सकते हैं और अपना homework कर सकते हैं अब answers भी हमें देखना है exercise 61 से exercise 76 तक कुछ नहीं वो देख लेते हैं तो exercise 61 this simple advice saves you many hours of toil just fill in the attached form below and post it to us or apply to your local dealer for details of this useful article please supply me with a few samples of cloth in blue and black which would be suitable for autumn suits I should be obliged if you would include a couple of samples each of single and double twins please deliver to us as early as possible 50 copies of the book entitled clothes and how to make them this these are to be supplied at a total cost of pound 75 including delivery we are we are pleased to know that you will be able to deliver some of the tables by the 1st of january and that you expect to supply the rest in two weeks we shall be obliged if you will get enough to us by the 1st to enable us to make a special display of them I believe that many of the articles in this sale should be especially valuable to you for the first time in the history of the store we are able to make them available at a reasonably low cost and I urge you to call and inspect them as soon as soon as you possibly can do not wait till it is too late I called the house several times and in as much as each time I was unable to get any reply I think that these people were away and the house was closed you have not replied to our note of 4th february asking for a check for the goods supplied to you on 12th november we would like to know why you have not settled this bill if you wish to place your furs in cold storage we can call for them and deliver them to you when you tell us to do so our charges are most reasonable let us store them for you and you will have nothing to worry about most people have believed in the past that it was necessary to pay a lot of money for a good club city no doubt they were right but we can tell you now that it is not at all necessary to pay much for a good article as we have just put on the market our easiest city which is available for only a small sum please tell us what the cost would be of a safe about 4 feet high and with a capacity of about 40 cubic feet the cost should include delivery to this building exercise 63 in the belief that you will wish to stop at a simple but pleasant hotel we have sent to you today a copy of our recently issued booklet the total charge for a couple per week is only 10 guineas this rate includes a double room single rooms are 5 guineas and up our fare is simple but good people tell us that our table is first class they say indeed that it has no equal we doubt that it is unequal but we do know that we use only the best foods and that our charges are quite reasonable we make no charge at all for golf or swimming so these are x-ray 64 answers video pause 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 Pound 21 a credit of Pound 1 is thus due to us this is evidently an error in billing thank you for bringing to our notice the error in the bill of 16th October for four oak chairs we are enclosing our credit note for Pound 1 and we apologize for the trouble to which we have put you dear sir we are glad to know that you wish to be a member of our club as manager of the club I wish you to feel at liberty to use our facilities until you are elected a member your name is to be proposed next week yours truly XI 66 dear sirs during the month of April we propose to increase the prices of number of the items at present in the catalog the increases are necessary because of the higher costs we now have to absorb if your branch is going to issue a new catalog you should not proceed with it until you have the new prices please remember that you must not issue your list one until we post you the new prices yours truly XI 67 dear miss black in April we brought out a new series of history books the series is for use in forms two to six these books solve many problems for the children they treat the subject in a bright practical way and we think you will agree that the series gives a new and better approach to the subject with your present heavy program the books should enable you to make the greatest progress with your classes if you would care to inspect the books we should be glad to dispatch copies to you if you would give the books a trial we know you would be delighted with the results yours truly this paper is extremely strong its extra strength makes it especially suitable for your purpose I am sorry to have a disagree with you but I believe that it would be best to make out a separate bill for each item delivered the duties of a good secretary are described in this book each duty is set out separately and fully discussed I believe that this book would be most useful to you our catalog describes the different items fully you will note that each item is given a separate number I believe that a large number of the members of the members of the of our society were surprised and displeased at the extreme views presented by the speaker in his address on the liberty of the press xa 70 dear sirs we enclose a description of the building and spring street we think this building is an extremely valuable piece of property and we strongly urge you to buy it it is quite close to the new south road you can buy it today for a small outlay and we have no doubt that in a few years it will increase in value we believe in fact that in a year or your property property in this district should be worth double its present price why not inspect it as soon as you possibly can yours truly exercise 71 our records show that you have not purchased anything in this store for some time we regret this as most unfortunate for we value your patronage highly we hope that it is not due to some unsatisfactory purchase or to some lack of proper service we wish to give you service strictly in accordance with your desires several members of the college faculty expressed the belief that it was absolutely necessary to include an extra course in this subject our industry prospers because of the direct methods we employ with our customers we tell them only the truth with when we describe our products i think that we should take the proper steps to bring about the passage of these bills relating to labor problems and i believe that care should be exercised by all not to obstruct this it is equally true that the recent decreases in the prices of cheaper fabrics are expected to result in increased sales exercise 72 dear sir i shall be much obliged if you will supply me with a few samples of extra strong super glazed paper such as would be suitable for my class of work the colors i most desire to see are dark blue and gray if the samples satisfy me if the samples satisfy me and the prices and terms of sale are reasonable i believe i shall be able to deal extensively with you i shall be pleased if you will also include in the parcel a sample or two of a stout make of paper i should like to receive these samples by wednesday if possible yours truly exercise 73 dear sirs we are pleased to tell you that we are the makers of the famous double strength brakes these brakes are believed by all who use them to be the most reliable and the safest of all the makes at present on the market during the month of april we deliver them each week to dealers in all the principal districts if you would care if you would care to test the brakes please call at our showrooms to permit a member of our sales staff to tell you all about them we are certain that you will be both surprised and pleased if you give them a trial yours truly xx 74 dear sirs as soon as you have expressed a desire to know something of our silk blouses and dresses we take the liberty of inviting you to visit our offices and sales rooms at 65 worth street in this city we shall be pleased to show you samples of our styles for this season our designs avoid all extremes in styles without any loss of charge already record sales are reported by the jobbers already record sales are reported by the jobbers we have sent our catalogue to you by parcel post today you will note that retail dealers are supplied at prices that make a strong appeal to them yours truly So as, you can see the difference in terms of transactions we have sent out to you by doing some of our factors of the life with respect sales are reported xz 75 and 76 to our list xz 75 and 76 to our list xz 75 and 76 to our list xz 76 to our list xz 76 this is here donc When I was in your shop on the parade, I saw a different type of tar tube. I should like to buy four or five of them for my car. I think you will enjoy our show if you can come to see it. I wish you to make out a check for the boiler. and get it off tonight by airmail. Our failure to do what they wish may annoy them. But how can we do what they ask? The village was a mile beyond the mouth of the... Why do you know when Roy and Dinah are going to Cuba? I know the boy would like to go with them. Why was the charge put on my March bill? Do you know when the ship may leave? It will go out with the tide at five. How far do you have to go? Do you wish to come with me? You should write your name in ink at the bottom of the form. What do you think we ought to do? I think we should give them a month in which to pay the bill. If you wish to catch the boat, you will have to leave Ajli. I think you will have to buy a coil for your car. If you can arrive at five, you will be in time for the talk. I have no wish to annoy you. But I think the debt should be paid. I admire the type of youth who will do a job thoroughly for a low outlay. You can get a couch for the room. A cure for the lazy boy would be to give him a job which would keep him busy. Why have you allowed our bill to go unpaid? What can we do for you? You can read and write for an hour. How can we keep in touch with them when they go away? Why do you think it would be the wrong thing to do? I think you are right. But you may have to show why you are making the change. So this is the 17 and 18 dictation. I have increased the dictation speed today. I have increased the next exercise. It will also increase the speed of the next exercise. That is why you have to do more practice. So that's all. If you liked this video, please like and subscribe. and subscribe to our next videos. Thank you.